Hello students, welcome to UPCISS O level M one R five series का ये लेक्चर नंबर 14 है। और हमने पिछले वीडियो में नेटवर्किंग डिवाइसेस क्या होती हैं, डोमेन नेम क्या होता है, यूआरएल क्या होता है, ये हम समझ चुके हैं। और आज हम इस वीडियो में आईपी एड्रेस प्रोटोकॉल्स के बारे में पूरा समझने वाले हैं। आईपी एड्रेस क्या है, प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, और साथ ही साथ इस वीडियो में o level का जो छठा चैप्टर है M one R five का, यानी introduction to internet and W W W, ये पूरा कंप्लीट भी हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं आईपी एड्रेस की। तो वैसे तो यहाँ पर हमने आईपी एड्रेस को थोड़ा सा समझ लिया था पहले भी कि आईपी एड्रेस क्या होता है। आईपी एड्रेस इंटरनेट की दुनिया में किसी भी कंप्यूटर या डिवाइस की पहचान करता है, मतलब उसका एक यूनिक आइडेंटिटी नंबर होता है। ठीक है, और यह एक एड्रेस के समान है जो यह बताता है कि इंफॉर्मेशन कहाँ से रिसीव हो रही है और इसे कहाँ पर सेंड करना है। आईपी एड्रेस स्पेसिफिक रूप से इंटरनेट protocol द्वारा सेंड डेटा के सोर्स और डेस्टिनेशन की पहचान करता है। आईपी एड्रेस का बेसिक वर्जन अर्पानेट द्वारा 1983 में विकसित किया गया था। तो यहाँ पर ये तो हो गई आईपी एड्रेस की डेफिनेशन की आईपी एड्रेस क्या है और ये क्या काम करता है। ठीक है, तो आईपी एड्रेस बेसिकली एक एड्रेस है, यानी एक तरीके का नंबर है जो कि किसी कंप्यूटर या डिवाइस की पहचान करता है जो कि इंटरनेट से जुड़ी होती है या एक नेटवर्क में होती है। क्योंकि भाई नेटवर्क में अगर हम किसी डिवाइस को जोड़ेंगे तो फिर उसका एक अपना एड्रेस होना चाहिए जो कि यूनिक हो, ताकि एड्रेस में टकराव ना हो, मतलब एड्रेस जो है वो डुप्लीकेट ना हो। ठीक है, तो यहाँ पर एक नंबर होता है आईपी एड्रेस। यहाँ पर जो आईपी एड्रेस है यहाँ पर बताया गया कि ये दो प्रकार का होता है, एक होता है IPv4 और दूसरा होता है IPv6। तो यहाँ पर समझ लीजिए कि जो IPv4 है और IPv6 है ये आईपी एड्रेस ही है और दोनों का काम भी सेम होता है, इसमें कोई डिफरेंस नहीं है। बस एक छोटा सा डिफरेंस है, वो क्या कि जो IPv4 है यानी आईपी एड्रेस का वर्जन 4 है, इसमें जो है वो हम आईपी एड्रेस जो बनाएंगे वो कम बनते हैं, मतलब कम का मतलब फिर भी कई काफ़ी सारे बनते हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं 4.3 बिलियन एड्रेस बनाए जा सकते हैं। लेकिन जैसा कि आपको पता है कि इंटरनेट की दुनिया में दिन पर दिन कंप्यूटर और डिवाइसेस बढ़ती जा रही हैं, तो हमें इनसे भी ज़्यादा एड्रेसेस की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस वजह से IPv6 introduce किया गया और इसमें जो एड्रेस होता है उसकी लंबाई ज़्यादा होती है, इस वजह से हम इसमें बहुत सारे यूनिक एड्रेस बना सकते हैं, मतलब इससे भी काफ़ी ज़्यादा एड्रेस बना सकते हैं। ठीक है, इसीलिए IPv4 और IPv6 आया है। ठीक है, पहले IPv4 ही था और आज भी IPv4 ही यूज़ होता है, IPv6 भी है, लेकिन अब दोनों एड्रेस जो है ये यूज़ किए जाते हैं। ठीक है, कुछ डिवाइसेस में IPv6 भी यूज होता है, IPv4 भी हम यूज करते हैं। चलिए, तो ये चीज़ क्लियर हो गई कि IPv4 और IPv6 में कोई डिफरेंस नहीं है, बस यही एक डिफरेंस है कि इसमें IPv4 में हम जितने आईपी एड्रेस बना सकते हैं IPv6 में उससे ज़्यादा बना सकते हैं। ठीक है, चलिए, तो IPv4 का यहाँ पर हमने डेफिनेशन बता दिया, यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं। IPv4 सबसे व्यापक रूप से यूज किया जाने वाला इंटरनेट protocol है। IPv4 address को एक स्ट्रिंग के रूप में लिखा जाता है। स्ट्रिंग क्या होती है? तो स्ट्रिंग मतलब एक तरीके का कैरेक्टर होता है, ठीक है, जिसमें जैसे नंबर होता है 1 2 3 क्या हो गए, नंबर हो गए। स्ट्रिंग का मतलब जैसे यहाँ पर ये एड्रेस लिखा है तो ये एक तरह से ये कंप्यूटर की भाषा में स्ट्रिंग इसको बोला जाता है। ठीक है, प्रोग्रामिंग में स्ट्रिंग बोला जाता है।
और बाकी यहाँ पर आगे हम समझेंगे। तो यहाँ पर ये क्या है, आईपीवी एड्रेस को एक स्ट्रिंग के रूप में लिखा जाता है जिसमें चार भाग होते हैं, जिसकी रेंज जीरो से दो सौ पचपन तक होती है, ठीक है, जीरो से दो सौ पचपन। अभी हम प्रैक्टिकली दिखाएंगे। जैसे यहाँ पर ये देख सकते हैं, ये एक आईपी एड्रेस है और आप अपने कंप्यूटर का आईपी एड्रेस कैसे पता करेंगे ये भी हम समझेंगे अभी थोड़ी देर में, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा क्या है, ये एक एग्जाम्पल के लिए आईपी एड्रेस है और यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके कितने भाग हैं, एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है। इसके टोटल कितने भाग हैं, चार, और हर एक भाग को जो है डॉट से यानी कि दशमलव के साइन से इस तरह से यहाँ पर सेपरेट किया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि ये स्ट्रिंग कैसे हुआ। स्ट्रिंग का मतलब तो होता है यहाँ पर ए बी सी डी में लिखे हुए अल्फ़ाबेट को हम स्ट्रिंग बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसमें क्या हो रहा है कि इसमें पॉइंट का इस्तेमाल हो रहा है, इसलिए ये एक ही स्ट्रिंग ही माना जाएगा, ठीक है। कुल मिलाकर के ये क्या है, एक स्ट्रिंग माना जाएगा। और अब यहाँ पर I P V four का जो साइज होता है वो थर्टी टू बिट का होता है, मतलब I P V address का जो साइज होगा ये कितना होगा, थर्टी टू बिट। ये याद रखना, एग्जाम में पूछा जाता है, जिसमें प्रत्येक भाग जो है वो आठ बिट का होता है, यानी यहाँ पर टोटल चार भाग हैं और हर एक भाग जो है वो आठ बिट का है, तो टोटल कितना हो गया, एट इंटू फोर कितना हो गया, थर्टी टू बिट का एड्रेस बन जाता है। और I P V four में लगभग four point three billion I P address बनाए जा सकते हैं और इन एड्रेस में से कुछ एड्रेस प्राइवेट नेटवर्क और मल्टीकास्टिंग एड्रेस की कैटेगरी के अंडर यूनिक यूज़ के लिए रिजर्व रखे गए हैं। और यह एक जनरल I P V four address है, मतलब एक सिंपल I P V address है। अब यहाँ पर I P V four की भी कई कैटेगरी होती हैं, उसको समझ लेते हैं। तो जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं I P V four address की ये क्लासेस हैं, ठीक है। ये class A B C D E, यहाँ पर ये टोटल इसके कितनी क्लासेस हैं, पाँच। ये याद कर लेना, ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पर क्वेश्चन इस टाइप से होगा, कुछ I P address एक रैंडम सा होगा और पूछा जाएगा बताइए ये कौन सी क्लास का I P address है। तो यहाँ पर क्लास क्या है इसको समझ लेते हैं, आपको समझ में आ जाएगा, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। तो क्लासेस का मतलब सीधा है कि I P V four यानी I P V four जो एड्रेस है इसमें फोर पॉइंट थ्री बिलियन के आसपास एड्रेस बनाए बनाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर क्या कर दिया गया कि कुछ रेंज जो है वो सेट कर दी गई और अलग-अलग क्लास बना दी गई, ठीक है। जैसे यहाँ पर one dot zero dot zero dot zero, मतलब ये जो हो गया यहाँ से हमारा स्टार्ट हो गया एड्रेस, और one two seven dot two five five two five five two five five ये हमारा इसके बीच में जितने भी एड्रेस आएंगे वो क्लास ए के एड्रेस होंगे, ध्यान रखना, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लिख दें यहाँ पर जैसे एग्जांपल के लिए ये फर्स्ट वाला आप देखिए वन टू सेवन, यानी कि अगर हम कुछ एड्रेस ऐसा बना दें one two six dot zero dot one dot zero, तो ये हमारा कौन सी क्लास का एड्रेस होगा, ये यहाँ पर आप देखेंगे वन टू सेवन से कम है, इसका मतलब ये क्लास ए का एड्रेस है। क्लियर है, बात समझ में आ गई। और जैसे यहाँ पर लिख दें वन टू जी जीरो थ्री इस टाइप से, तो ये भी हमारा क्लास ए का ही एड्रेस है क्योंकि ये इस संख्या से इस संख्या के बीच में आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्लास बी के एड्रेस की बात करें तो क्लास बी जस्ट इसके आगे से स्टार्ट होता है, तो यहाँ पर One two eight dot zero dot zero से लेकर के one nine one dot two five five two five five two five five, इसके बीच के जो एड्रेस होंगे वो क्लास बी के एड्रेस होंगे। ये थोड़ा सा यहाँ पर आप जो है नोट्स से अच्छे से समझ लेना, ठीक है। यहाँ पर कैसे समझना ये तो हमने बता दिया, बाकी यहाँ पर डिटेल में थोड़ा देख लेना। नॉर्मली हम लोग जो यूज़ करते हैं वो हमारे जो एड्रेस होते हैं वो क्लास सी के एड्रेस होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्लास सी का address one nine two dot zero dot zero dot zero और यहाँ पर two two three dot two five five two five five two five five, ठीक है। बाकी यहाँ पर जो क्लास डी और ई के एड्रेस हैं वो नॉर्मली यूज़ नहीं होते, यहाँ पर ये रिजर्व रखे गए हैं। रिजर्व का मतलब सीधा है जैसे सिम का नंबर होता है, मतलब जो मोबाइल में सिम होती है उसमें भी कई सारे नंबर रिजर्व रखे गए होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये कुछ नंबर रिजर्व होते हैं। बात समझ में आ गई। चलिए, तो यहाँ पर ये क्लासेस हैं और क्लासेस आई थिंक आपको समझ में आ गई होंगी। ये I P V four की क्लासेस हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर I P V six की बात करें तो वही सेम चीज़ है। I P V six का एग्जाम्पल यहाँ से आप देख सकते हैं, ये देखिए I P V six address है, ठीक है, ये I P V six address है। और I P V six जो है इसमें भी वही सेम चीज़ें हैं, बस इसमें जो एड्रेस है वो एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। कितना? एक सौ अट्ठाईस बिट का होता है। I P V address जो है वो फोर हेक्साडेसिमल डिजिट का एक आठ ग्रुप द्वारा रिप्रेजेंट किया जाता है, मतलब इसमें टोटल आठ ग्रुप होते हैं, एक दो तीन चार, और इसको यहाँ पर डॉट की बजाय कॉलन से यहाँ पर सेपरेट किया जाता है। यहाँ पर आप देखेंगे इसको कैसे कॉलन से सेपरेट किया जाता है। और जो I P V four था उसमें डेसिमल नंबर यूज़ किए जाते हैं क्योंकि उसमें जीरो से दो सौ पचपन तक ही मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं, और यहाँ पर ये हेक्साडेसिमल नंबर इसमें यूज़ किए जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बाइनरी डेसिमल हेक्साडेसिमल नंबर क्या होते हैं अगर आपको जानना है तो सिंपली यहाँ पर आप यूट्यूब पर डायरेक्टली सर्च करें, ठीक है। बाइनरी यहाँ पर आप टाइप करेंगे बाइनरी टू डेसिमल और लास्ट में यहाँ पर आपको क्या करना है U P C I S S लगा देना है और आपको पहला वीडियो यहाँ पर मिल जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारा है इंट्रोडक्शन टू नंबर सिस्टम। तो यहाँ पर ये वीडियो थोड़ा पुराने हैं लेकिन यहाँ पर हमने डिटेल में कवर किया है। इसमें जो है टोटल छः पार्ट हैं, यहाँ पर आप ढूंढ करके देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ से आप समझ सकते हैं कि नंबर सिस्टम क्या होता है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं, I P V six हो गया। तो यहाँ पर I P address के बारे में हमने समझ लिया। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि अगर आपको अपने कंप्यूटर का I P address पता करना है तो कैसे पता कर सकते हैं। उसके लिए आपको विंडोज़ के साथ में आर बटन प्रेस करनी है, यानी रन में जाना और यहाँ पर टाइप करना है सी एम डी, ठीक है। सी एम डी कमांड के लिए होता है। और यहाँ पर सी एम डी टाइप करने के बाद सिंपली यहाँ पर आपको टाइप कर देना है I P config, ठीक है। यहाँ पर स्पेस वगैरह नहीं देना है, I P config, I P C O N F I G, इतना टाइप करके एंटर करना है बिना स्पेस वगैरह के। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे I P V six address यहाँ पर आपके सामने है और I P V four जो एड्रेस है वो यहाँ पर आपके सामने है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने सिस्टम का I P address जो है वो देख सकते हैं, I P V four और I P V six. Clear है। चलिए तो अब बात करते हैं I S P and यहाँ पर I S P का रोल क्या होता है। तो I S P का मतलब सीधा होता है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर, यानी जो हमें इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करता है उसे हम I S P कहते हैं। अब इंटरनेट सर्विस हमें कौन प्रोवाइड करता है आपको अच्छे से पता है, जियो, एयरटेल, ओडा, ये सब क्या है, ये कंपनियां हैं जिनको हम I S P company बोलेंगे क्योंकि यही हमें इंटरनेट प्रोवाइड करती हैं। तो अब यहाँ पर हमें थोड़ा सा ये भी समझना है कि एग्जैक्टली इंटरनेट कैसे काम करता है, यहीं पर हम समझेंगे, ये मेन पॉइंट है।
और फिर हम देखेंगे यहाँ पर tier one, tier two, tier three ये सब क्या होता है। यहाँ पर हम देखेंगे कि हमारे मोबाइल फ़ोन तक इंटरनेट कैसे पहुँचता है और इंटरनेट पर डेटा किस तरीके से शेयर होता है। तो यहाँ पर आईएसपी का पूरा नाम इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है। इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर एक कंपनी है जो कस्टमर या यूजर को इंटरनेट सर्विस प्रोवाइड करती है। आईएसपी को तीन भागों में डिवाइड किया गया है, tier one, tier two, tier three, ठीक है। यानी कि आईएसपी जो इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है उसे मेन तीन कैटेगरी में रखा गया है। अब ये तीन कैटेगरी क्यों बनाई गई अभी समझ में आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर देखिए टीयर वन का मतलब क्या होता है, ये हाई लेवल में काम करते हैं, ठीक है। Tier one high level internet service provider होते हैं क्योंकि ज़्यादातर नेटवर्क लाइन टीयर वन द्वारा ही स्थापित की जाती है। अब देखिए एक चीज़ तो आपको इतने अच्छे से क्लियर है ही है कि इंटरनेट जो है वो क्या है, एक नेटवर्क है और एक नेटवर्क को दो ही तरीके से बनाया जा सकता है, या वायर्ड या वायरलेस, ठीक है। तो हमारा जो इंटरनेट है वो वायर्ड नेटवर्क है, वायरलेस भी है। देखिए आपके टावर से आपके मोबाइल फ़ोन तक, टावर से मोबाइल फ़ोन तक जो इंटरनेट आता है ये वायरलेस तरीके से आता है, लेकिन एक टावर से दूसरे टावर, आपको पता है बहुत सारे टावर लगे होते हैं, ठीक है। तो ये जो टावर का कनेक्शन है ये वायर के थ्रू होता है। एक टावर से दूसरे टावर के बीच की जो दूरी होती है वो एक वायर के थ्रू कनेक्ट होती है। हालांकि इसे हम वायरलेस तरीके से चला सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन वायरलेस में स्पीड नहीं मिलेगी। इस वजह से क्या है कि यहाँ पर सिर्फ टावर से लेकर के हमारे फ़ोन तक ही जो इंटरनेट है वो वायरलेस तरीके से आता है, बाकी जो है वो आपका पूरा नेटवर्क वायर्ड ही होता है। जो नॉर्मली हम ब्रॉडबैंड या फाइबर ऑप्टिक कनेक्शन लेते हैं, मतलब फाइबर केबल के थ्रू जो ब्रॉडबैंड हमारे यहाँ होता है वो नेटवर्क पूरी तरीके से वायर्ड बेस होता है, क्योंकि वहाँ पर हमारे घर तक ही पूरा वायर आता है, ठीक है। वाईफाई राउटर में आता है, राउटर से फिर हम आगे वायरलेस ले सकते हैं, वो अलग बात है। तो कहने का मतलब सीधा है कि जो इंटरनेट है वो वायर्ड और वायरलेस दोनों तरीके से काम करता है, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा वायर्ड नेटवर्क ही यूज किया जाता है। तो टीयर वन वाला जो काम करता है, टीयर वन क्या करता है, ये मतलब बड़े पैमाने पर केबल जो है वो बिछाता है और यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं। तो ये जो बड़े पैमाने पर केबल बिछाई जाती हैं और ये काम जो कंपनियां करती हैं वो कंपनियां जो है वो टीयर वन लेवल के अंतर्गत आती हैं। बात समझ में आ गई। हम लोगों को जो इंटरनेट प्रोवाइड करता है वो बेसिकली टीयर थ्री वाली कंपनियां करती हैं, ठीक है। टीयर थ्री वाली जो कंपनियां हैं ये हम लोगों को वाईफाई राउटर के थ्रू या टावर के थ्रू हमें नेटवर्क प्रोवाइड करती हैं। बाकी जो टीयर थ्री वाली कंपनियां हैं ये टीयर टू वाले से नेटवर्क किराए पर लेती हैं और टीयर टू वाली जो है वो टीयर वन वाले से किराए पर नेटवर्क लेती हैं, ठीक है। इसको अगर हम एक एग्जांपल की मदद से समझाने की कोशिश करें तो आप ऐसे समझ सकते हैं। मान लेते हैं कि इंडिया कंट्री जो है, ठीक है, इंडिया के अंदर हमने अपनी केबल बिछा दी, ठीक है। इंडिया के अंदर हमने क्या किया, अपनी केबल बिछा दी, ठीक है, हर जगह केबल अपनी बिछा दी ऐसे करके। और अब यहाँ पर क्या है कि कोई दूसरी कंपनी आई, उसने कहा कि आप अपनी जो लाइनें आपने बिछाई हैं आप हमको रेंट पर दे दीजिए, उस पर हम अपना नेटवर्क यानी डेटा ट्रैवल करवाएंगे और बदले में आपका जो मतलब रेंट होगा, ठीक है, वो हम आपको देंगे। तो ये कंपनी क्या करेगी, हमारी लाइन का इस्तेमाल करेगी। और सिर्फ यही कंपनी नहीं बल्कि दूसरी कंपनी, जैसे अगर इसको हम जियो मान लें तो ये दूसरी कंपनी भी सेम लाइन का इस्तेमाल करेगी। हालांकि जियो के अपने अलग टावर होंगे जो कि कस्टमर तक पहुँचेंगे और एयरटेल के अपने अलग टावर होंगे, लेकिन जो टावर है वो इन्हीं की लाइन से हम कनेक्ट कर लेंगे, ठीक है।
तो इससे क्या होगा, ये एयरटेल हो गया, ये जियो हो गया, तो ये दोनों ही कंपनियां, ये अगर हम इसको टीयर वन मान लें और ये टीयर टू मान लें, ठीक है, तो tier one tier two, tier two ने क्या किया, टीयर वन वाले की लाइन को किराए पर लिया और अपने टावर लगा करके यहाँ पर नेटवर्क जो है वो भेज रहे हैं, ठीक है, हम लोगों के पास। तो ज़्यादातर केस में क्या होता है कि टीयर टू या टीयर थ्री वाली कंपनियां हमें इंटरनेट प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। टीयर टू वाली भी प्रोवाइड कर सकती हैं। जैसे अगर जियो के मामले में बात करें तो जियो जो है वो आपका tier one, tier two, tier three तीनों में आता है, क्योंकि उसने तीनों लेवल पर काम किया है। और कुछ कंपनियाँ ऐसी हैं जो तीनों लेवल पर काम नहीं करती। जैसे जो कंपनियाँ अपनी भारत की नहीं हैं, बाहर की हैं, तो वो क्या करती हैं, वो नॉर्मली अपने टावर वगैरह इस्टेब्लिश करके लाइन जो है वो किराए पर ले लेती हैं, अपने खुद के केबल नहीं बिछाती। जियो ने ये काम किया है, इसी वजह से वो इंटरनेट सस्ता दे पा रहा है, क्योंकि तीनों ही लेवल पर उसकी कंपनियां अवेलेबल हैं। बात समझ में आई। अगर यहाँ पर एक छोटे से एग्जांपल की बात करें तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कि जो टीयर वन लेवल का काम होता है वो कैसा होता है। यहाँ पर एक आ, ये इमेज है, इसे आप इंटरनेट पर भी देख सकते हैं। इसकी वेबसाइट है सब मैरीन केबल मैप, ठीक है। ये फाइबर ऑप्टिक केबल है जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। फाइबर ऑप्टिक केबल क्या होती है? फाइबर ऑप्टिक केबल एक वायर्ड तरीका है नेटवर्क को बनाने का, जो कि सबसे फास्ट है, क्योंकि इसमें जो डेटा होता है वो काफ़ी फास्ट ट्रैवल होता है फाइबर ऑप्टिक केबल में। तो यहाँ पर ये जो जाल आप देख पा रहे हैं ये सब फाइबर ऑप्टिक केबल का जाल है, जो कि पूरे वर्ल्ड में यहाँ पर बिछा हुआ है। ये वर्ल्ड मैप है, ठीक है, पूरे विश्व का मैप है। और ये आप देख सकते हैं submarine cable map dot web, इस वाली वेबसाइट पर जाके आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे तो ये देखिए यहाँ पर ये इंडिया है, ठीक है, ये क्या है, इंडिया है। और यहाँ पर इंडिया में आप देखेंगे ये एक पॉइंट है, यहाँ पर ये एक पॉइंट है और ये एक पॉइंट है, यानी कि जो हमारा भारत है वो यहाँ पर वायर के थ्रू पूरे वर्ल्ड से जुड़ा हुआ है। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ ताकि आपको जो है अच्छे से समझ में आए। तो अब यहाँ पर आप देखिए, ठीक है, यहाँ पर ये जो फाइबर ऑप्टिक केबल है ना, ये फाइबर ऑप्टिक केबल यहाँ पर आ गई। अब इसके बाद आगे इंडिया के अंदर जो कंपनी यहाँ पर बिछाएगी केबल, ठीक है, ये टीयर टू वाली हो गई। जो भी मतलब इंडिया के अंदर अपना केबल टावर इस्टेब्लिश करेगी वो टीयर टू कंपनी हो गई। उसके बाद जो हमारे घर तक इंटरनेट पहुंचाएगा वो टीयर थ्री कंपनी हो गई। बाकी टीयर टू और टीयर थ्री ज़्यादातर केस में एक ही कंपनी होती है। तो यहाँ पर अब आप अच्छे से समझ पा रहे होंगे कि एक्चुअली में इंटरनेट हमारे पास कैसे पहुँचता है, ठीक है। हमारे पास इंटरनेट जो है वो tier one, tier two, tier three तीनों कंपनी से होकर के पहुँचता है, ठीक है। और ये कंपनियों का आपस में सिस्टम रहता है। तो यहाँ पर किस तरीके से एग्जैक्टली काम करता है इंटरनेट ये आप समझ गए होंगे। फिर यहाँ पर बात करें आईएसपी का रोल क्या होता है, तो बेसिकली रोल वही है। यहाँ पर आईएसपी के माध्यम से जो इंटरनेट से जुड़ने के लिए सर्विस प्रोवाइड करता है और कस्टमर को पास वाले इंटरनेट गेटवे से कनेक्ट करता है। पास वाले मतलब जो आपके नज़दीक में टावर होगा उससे कनेक्ट करेगा। आईएसपी अपने कस्टमर को इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए मॉडेम प्रोवाइड करता है, ठीक है। आईएसपी वर्ल्ड वाइड वेब यानी डब्ल्यू डब्ल्यू के लिए यूज़र के लिए इंफॉर्मेशन सर्विस को जोड़ता है या यूज़र के इलेक्ट्रॉनिक मेल यानी ईमेल की सर्विस को यूज़ करने की परमिशन देता है। आईएसपी अपने कस्टमर के लिए एंटीवायरस सिस्टम और यहाँ पर ये सब चीज़ें प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो basically ISP internet service provider है जिसका काम हमारे डेटा को सुरक्षित रखना है, ठीक है।
तो यहाँ पर डेटा भी हमारा सुरक्षित होना चाहिए, क्योंकि जो हमारा डेटा ट्रैवल हो रहा है वो आईएसपी के नेटवर्क के जरिए हो रहा है। तो अगर आईएसपी चाहे तो डेटा लीक कर सकता है या उसकी सिक्योरिटी रखना, इन सब चीज़ों को मैनेज करना आईएसपी का काम है। हम बेसिकली क्या करेंगे, सिर्फ रिचार्ज करवाएंगे और वहाँ पर सर्विस यूज करेंगे, ठीक है। तो ये इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर के बारे में अच्छे से पता चल गया होगा, एग्जाम्पल भी हमने बता दिए, वोडा, एयरटेल, आइडिया, ठीक है। तो ये सब क्या है, ये टीयर टू और टीयर थ्री की कैटेगरी में आती हैं। फिर यहाँ पर इंटरनेट protocol, तो इंटरनेट protocol के बारे में हम पहले समझ चुके हैं, ठीक है। इंटरनेट protocol यानी वही आईपी एड्रेस, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या होता है, protocol. अब यहाँ पर पहले समझते हैं protocol का मतलब क्या है। protocol का मतलब सीधा होता है सेट ऑफ रूल्स, यानी कि नेटवर्क की दुनिया में कौन सी डिवाइस किस तरीके से काम करेगी उसके लिए कुछ रूल डिफाइन किए गए हैं। अब उन रूल को protocol बोला जाता है और वो जो रूल है वो एक protocol में एक तरीके से समझ लो लिख दिए जाते हैं कि ये इस protocol का क्या काम होगा और कैसे करना होगा, ठीक है। तो यही होता है protocol, और हर एक protocol का अपना अलग अलग काम होता है और अलग अलग कामों के लिए हम अलग अलग तरह के protocol का इस्तेमाल करते हैं। अभी हम समझेंगे protocol के बारे में। तो जो डिजिटल कम्युनिकेशन में यूज किए जाते हैं protocol के द्वारा ही डिसाइड होता है कि कंप्यूटर नेटवर्क पर डेटा कैसे ट्रांसमिट होगा और कैसे रिसीव होगा। कंप्यूटिंग में protocol को डिजिटल लैंग्वेज भी कहा जाता है। इनके बिना हम इंटरनेट पर एक दूसरे से संवाद यानी कन्वर्सेशन या डेटा सेंड या रिसीव नहीं कर सकते। और इंटरनेट पर हमारे द्वारा भेजी गई कोई फाइल अथवा मेल इंटरनेट protocol के अनुसार वर्क करते हैं। अब यहाँ पर टाइप ऑफ protocol के बारे में समझते हैं और आपको सारी चीज़ें एक बार एक साथ ही समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पर अलग अलग टाइप के protocol हैं। जैसे यहाँ पर सबसे पहले बात करें टीसीपी की। टीसीपी का पूरा नाम क्या है, ट्रांसमिशन कंट्रोल protocol. तो यहाँ पर इंटरनेट जो है, ठीक है, अगर सिर्फ इंटरनेट नेटवर्क की बात करें तो इंटरनेट नेटवर्क में दो मेन इंपॉर्टेंट protocol है, एक टीसीपी और दूसरा आईपी। इसके बिना तो आपका इंटरनेट काम ही नहीं करेगा, ठीक है। आईपी का मतलब क्या है, वही इंटरनेट protocol जो कि एड्रेस होता है, और टीसीपी का मतलब होता है डेटा भेजना, ठीक है। कहाँ भेजना है ये आईपी बताएगा और कैसे भेजना है ये टीसीपी बताएगा, ट्रांसमिशन कंट्रोल protocol, नाम से ही पता चलता है, ठीक है, कि ये डेटा ट्रांसमिट करेगा। तो यहाँ पर transmission control protocol digital network communication में सबसे अधिक उपयोग किए जाने वाला protocol है और इंटरनेट protocol का हिस्सा है जो टीसीपी आईपी के रूप में जाना जाता है। टीसीपी आईपी एक कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन protocol है, यानी जो टीसीपी हमारा है वो क्या है, कनेक्शन ओरिएंटेड कम्युनिकेशन protocol है। ध्यान रखना यहाँ पर ये कनेक्शन ओरिएंटेड जो है ये वर्ड याद रखना। टीसीपी जो है वो क्या है, कनेक्शन ओरिएंटेड है, ठीक है। अब इसका दूसरा भी हम पहलू समझेंगे कि ये क्या है, उसके लिए हमें यूडीपी protocol समझना पड़ेगा जो कि आगे है, ठीक है। यह मुख्य रूप से अलग अलग नोड्स के बीच डेटा को एंड टू एंड डिलीवरी सुनिश्चित करता है और टीसीपी इंटरनेट protocol के साथ मिलकर काम करता है। टीसीपी का मतलब कनेक्शन ओरिएंटेड का सीधा मतलब होता है कि ये डेटा जहां भी हम सेंड कर रहे हैं ये 100% गारंटी के साथ डेटा जाएगा और पूरा डेटा जाएगा, ये गारंटी लेता है, इसीलिए इसको बोलते हैं कनेक्शन ओरिएंटेड protocol, ठीक है।
तो यहाँ पर ये क्या करता है, ये 100% गारंटी लेता है कि डेटा जो भी आपने भेजा है वो एंड टू एंड डिलीवरी करेगा, ठीक है, मतलब ये डेटा भेजेगा, क्योंकि ये इसमें कुछ सिस्टम ऐसा होता है कि इसमें जो भी टीसीपी द्वारा यानी इंटरनेट के माध्यम से जो भी डेटा पैकेट्स भेजे जाते हैं, तो जब डेटा पैकेट पहुँच जाता है तो वहाँ से भी एक मैसेज रिसीव होता है और इधर जब हंड्रेड परसेंट सक्सेस होता है, मतलब दोनों तरफ से जब कन्फर्मेशन होता है कि हाँ भाई डेटा पहुँच गया, तभी वो सुनिश्चित करता है कि हाँ डेटा पहुँचा है, ठीक है। अभी दूसरा हम पढ़ेंगे यूडीपी के बारे में, तो आपको समझ में आ जाएगा दोनों में कंपेरिजन। आईपी की बात करें तो आईपी को तो हम कई बार समझ चुके हैं। आईपी बेसिकली इंटरनेट protocol, जहां पर आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। और आईपी एड्रेस जो है वो जब डेटा पैकेट में होता है, जैसे हमने ओएसआई मॉडल के बारे में समझा था, वहां पर हमने देखा था कि जो डेटा होता है वो आपका पैकेट्स में यानी सेगमेंट में डिवाइड होता है, तो हर एक पैकेट का जो एड्रेस होता है वहाँ पर आईपी एड्रेस का काम होता है लेबलिंग करना। एचटीटीपी की बात करें तो हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर protocol, इसका इस्तेमाल होता है जब भी हम इंटरनेट पर ब्राउजिंग करते हैं यानी इंटरनेट पर कुछ भी सर्च करते हैं तो वहाँ पर एचटीटीपी protocol यूज होता है। और आपने देखा होगा कि हम इंटरनेट पर कोई भी वेबसाइट ओपन करें उसमें एच टी टी पी एस या एच टी टी पी जरूर ही लगा होता है, ठीक है। बिना एच टी टी पी के हम इंटरनेट पर कुछ भी सर्च नहीं कर पाएंगे। बात समझ में आ गई? तो ये चीज़ हो गई एच टी टी पी protocol का मतलब। बाकी यहाँ पर आप पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा। तो एच टी टी पी का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर protocol, यानी कि जो हम इंटरनेट पर जो भी सर्च करते हैं उसे हाइपर टेक्स्ट बोला जाता है। नॉर्मली हम जो बोलते हैं इसको टेक्स्ट बोला जाता है, लेकिन इंटरनेट पर जो भी होता है उसे हाइपर टेक्स्ट बोला जाता है, ठीक है। तो इसे ट्रांसफ़र करने के लिए यानी ट्रांसमिट करने के लिए एच टी टी पी इस्तेमाल होता है। और बाकी टी सी पी I P तो होता ही है, बिना टी सी पी I P के तो इंटरनेट चलेगा ही नहीं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि एक टाइम पर एक ही protocol यूज होगा, नहीं, टी सी पी I P हमेशा यूज होते हैं। बाकी अगर आप इंटरनेट पर कुछ सर्च कर रहे हैं तो एच टी टी पी यूज होगा। बाकी इंटरनेट पर अगर आप कोई फाइल ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो एफ टी पी यूज होगा, फाइल ट्रांसफ़र protocol, ठीक है। अगर आप मेल भेज रहे हैं तो पी ओ पी थ्री इस्तेमाल होगा, मतलब पी ओ पी यानी पोस्ट ऑफिस protocol यूज होगा, ठीक है, जो कि मेल भेजने के लिए या रिसीव करने के लिए काम में लिया जाता है, ठीक है। यहाँ पर आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, हमने शॉर्ट में बता दिया। पीओपी का काम मेल के लिए है। एसएमटीपी का काम क्या होता है? SMTP simple mail transfer protocol, इसका भी इस्तेमाल मेल को ट्रांसफ़र करने के लिए होता है, लेकिन यहाँ पर ये सिर्फ मेल को ट्रांसफ़र करता है, रिसीव नहीं करता, ठीक है। मेल क्या करेगा, सेंड करेगा, रिसीव नहीं करेगा। रिसीव करने का काम किसका होता है? पीओपी का। रिसीव कौन करेगा? पीओपी। यहाँ पर पढ़ लेते हैं फटाफट। पीओपी थ्री एक क्लाइंट सर्वर protocol है जिसका कार्य इंटरनेट पर उपलब्ध मेल सर्वर में से मेल को डाउनलोड करना, डाउनलोड करने का मतलब वही रिसीव करना, ठीक है। तो यहाँ पर पीओपी क्या करेगा, मेल को डाउनलोड करेगा, यानी कि रिसीव करेगा। और जो एसएमटीपी है वो क्या करेगा, मेल को सेंड करेगा। तो दोनों का अपना अलग अलग काम है। फिर यहाँ पर ईथरनेट की बात करें तो ईथरनेट बेसिकली एक नेटवर्क होता है, एक कनेक्शन होता है। तो यहाँ पर ये लैन कम्युनिकेशन में यूज़ किया जाता है, लोकल एरिया नेटवर्क में, ठीक है। तो यहाँ पर ये ईथरनेट हो गया। यूडीपी देखिए, यूडीपी क्या होता है, ये टीसीपी की तरह काम करता है। जो टीसीपी होता है ना उसी तरह से यूडीपी होता है, लेकिन यूडीपी जो है ये कनेक्शन फ्री protocol होता है। कनेक्शन फ्री कह सकते हैं या कनेक्शन लेस कह सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर इसका मतलब क्या है, तो जो टीसीपी हमारा था वो क्या था, टीसीपी हमारा कनेक्शन ओरिएंटेड protocol था, यानी कि वो 100% गारंटी लेता है डेटा पहुंचेगा ही पहुंचेगा, क्योंकि दोनों तरफ से कंफर्मेशन होती है। लेकिन यूडीपी में क्या होता है, ऐसा नहीं होता। यूडीपी में डेटा जो है वो भेज दिया जाता है, लेकिन वो डेस्टिनेशन तक पहुंचा नहीं पहुंचा इसकी कोई गारंटी नहीं होती, क्योंकि इधर से कोई भी सिग्नल जनरेट नहीं होता है, ठीक है, आप समझ पा रहे होंगे। एग्जाम्पल की बात करें तो जैसे डिश टीवी कनेक्शन हो गया, ठीक है, डिश टीवी यानी जो आप लोग घर में टीवी देखते हैं जो कि डिश के जरिए जुड़ी होती हैं, ठीक है, सैटेलाइट टेलीविज़न जिसको बोलते हैं। तो वहाँ पर क्या होता है कि आप कोई भी न्यूज़ देख रहे हैं या कोई मूवी वगैरह देख रहे हैं तो उसमें हंड्रेड परसेंट गारंटी नहीं है कि आपको डेटा मिलेगा ही मिलेगा। उधर से डेटा भेज दिया जाता है, लेकिन आप में डेटा पूरा पहुंचा नहीं पहुंचा, नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से आधा ही डेटा मिला, ऐसी कंडीशन में इस यूडीपी की गारंटी नहीं होती, ठीक है। जैसे अगर छोटे से एग्जांपल की बात करें, देखिए घर में अगर आप टीवी देख रहे हैं और आपने अगर सैटेलाइट टेलीविज़न है आपका, ठीक है, जो कि इंटरनेट से नहीं चलता है नॉर्मली, तो ऐसी सिचुएशन में अगर मान लेते हैं किसी कारणवश अगर नेटवर्क में दिक्कत आ रही है, नेटवर्क अच्छे नहीं मिल रहे हैं, तो आपने देखा होगा कि उसमें क्या होता है, जो हम मूवी या कुछ भी देख रहे हैं वो फंसने लगता है, ठीक है। फंसने का मतलब वहाँ पर कुछ पिक्सल्स या आवाज़ अच्छी नहीं आती, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या हो रहा होता है, उस कंडीशन में डेटा लॉस ही हो रहा होता है, डेटा लॉस हो रहा होता है, हमें पूरा डेटा नहीं मिल पाता है। और पूरा डेटा नहीं मिल पाता है, लेकिन उसमें यूडीपी की कोई जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि ये कनेक्शन फ्री या कनेक्शन लेस protocol होता है। फिर यहाँ पर बात करें पीपीपी, तो पीपीपी क्या है, पॉइंट टू पॉइंट protocol है। ये data link layer communication protocol है जिसका उपयोग दो नोड के बीच सीधा संबंध स्थापित करने के लिए किया जाता है। फिर ये टेलनेट है जो कि टेलीफोन लाइन में यूज किया जाता है। टेलनेट protocol नियमों का एक सेट है जिसका उपयोग एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए किया जाता है, ठीक है। मतलब जो हम रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन करते हैं वो उसमें टेलनेट यूज़ होता है। चलिए, तो ये चीज़ क्लियर हो गई। रिमोट डेस्कटॉप का मतलब क्या होता है, जैसे अभी हमारा ये कंप्यूटर है और आप कहीं भी बैठे हैं, आपका एक कंप्यूटर है और आपके कंप्यूटर का पूरा डेटा हमें चाहिए, मतलब एक तरीके से आपका कंप्यूटर हम यहाँ से एक्सेस कर लें, तो उसके लिए क्या होता है, उसके लिए यहाँ पर इसको बोलते हैं रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन, ठीक है, रिमोट डेस्कटॉप कनेक्शन। चलिए फिर यहाँ पर मोड ऑफ कनेक्टिंग इंटरनेट, इसके बारे में आपको अच्छे से आता है कि हम इंटरनेट को अपने कंप्यूटर में कैसे कनेक्ट कर पाएंगे। हॉटस्पॉट के जरिए कनेक्ट कर सकते हैं, wifi, broadband, ethernet, local network, कई सारी चीज़ें हैं जिनके जरिए हम इंटरनेट अपने सिस्टम में कनेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। कंप्यूटर या लैपटॉप में हॉटस्पॉट हो गया, वाईफाई के जरिए कर सकते हैं। फिर यहाँ पर आगे बढ़ें तो बात करें identify and use of IP, MAC and IMEI of various devices, यानी कि हर एक डिवाइस में आईपी क्या होता है, मैक क्या होता है और आईएमईआई क्या होता है। तो आईपी एड्रेस तो आपको अच्छे से पता हो गया क्या होता है। अब यहाँ पर मैक और आईएमईआई की बात कर लेते हैं। तो आईएमईआई के बारे में भी आपको पता होगा, ये जो भी हम फ़ोन खरीदते हैं तो अपना जो मोबाइल फ़ोन होता है उसका एक आईएमईआई नंबर होता है, ठीक है। और मैक एड्रेस जो होता है तो कोई भी डिवाइस हो उसका एड्रेस होता है वो मैक एड्रेस होता है किसी भी हार्डवेयर डिवाइस का, जैसे प्रिंटर है, ठीक है, कीबोर्ड है, माउस है, या कोई भी ऐसी डिवाइस, उसका अपना एक मैक एड्रेस होता है जिससे वो डिवाइस पहचानी जाती है कि हाँ भाई ये डिवाइस है, ठीक है, मतलब ये आउटपुट है, इनपुट है, कौन सी डिवाइस है, वो मैक एड्रेस के जरिए पहचानी जाती है। मैक एड्रेस हम कैसे देख सकते हैं बताएंगे, और I M I M E I number भी आप देख सकते हैं अपने फ़ोन में, वो भी हम बताएंगे, ठीक है।
आईपी एड्रेस देखना हमने बता दिया, आईपी एड्रेस के बारे में हम समझ भी चुके हैं। आईपी एड्रेस देखिए, जब भी हम इंटरनेट पर कोई भी वेबसाइट ओपन करते हैं, एग्जांपल बताया गया U P C S S dot com, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि U P C S S dot com तो हमने लिखा, लेकिन बैकएंड में क्या होता है कि इसका एक आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। इसका क्या होता है, एक आईपी एड्रेस होता है, ठीक है। और नॉर्मली हम आईपी एड्रेस तो याद नहीं कर पाएंगे, जैसे U P C S S dot com याद करना आसान है। अगर मान लेते हैं U P C S S dot com का आईपी एड्रेस होता, मान लेते हैं one nine two dot zero dot one dot two five five, तो ऐसी कंडीशन में ये वाला नंबर याद रखना आसान है या U P C S S dot com? जाहिर सी बात है U P C S S dot com. तो होता क्या है कि हर एक वेबसाइट का यानी डोमेन का आईपी होता है और उस आईपी को किसी ना किसी डोमेन के साथ फैच कर दिया जाता है, बस सिंपल सी बात है। तो वही चीज़ यहाँ पर डिटेल में बताई गई है, आप पढ़ सकते हैं इसको। फिर यहाँ पर आगे बात करें मैक एड्रेस की, तो मैक एड्रेस जो होता है इसका पूरा नाम क्या है, मीडिया एक्सेस कंट्रोल, और ये एक हार्डवेयर यानी फिजिकल एड्रेस होता है किसी भी हार्डवेयर डिवाइस का। अगर इसे हमें देखना है तो कैसे देखेंगे हम बता देते हैं, बाकी तो यहाँ पर आप पढ़ ही सकते हैं। जो मैक एड्रेस होता है इसमें टोटल इसके कितने भाग होते हैं, छः, यहाँ पर छः भाग होते हैं और यानी बारह डिजिट का टोटल नंबर होता है और सभी ब्लॉक में दो दो डिजिट होते हैं। यहाँ पर अभी हम दिखा देंगे मैक एड्रेस कैसे पहचानना है। I M E I number जो है ये मोबाइल में होता है और अगर हमें देखना है तो उसके लिए ये वाला कोड होता है, ये कोड आप डायल करेंगे तो आपका फ़ोन का जो I M E I number है वो पता चल जाएगा। और बाकी यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं इसका यूज़ क्या होता है। I M E I number से मोबाइल फ़ोन की पहचान की जाती है, जो कि एक यूनिक एड्रेस होता है जो कि मोबाइल बनाते समय ही इसको डाल दिया जाता है। चलिए फिर यहाँ पर बात करें पॉपुलर वेब ब्राउज़र की, तो उससे पहले यहाँ पर आपको मैक एड्रेस देखना बता देते हैं। मैक एड्रेस देखने के लिए आपको सिंपली चले जाना है यहाँ पर नेटवर्क इंटरनेट शेयरिंग में, ठीक है, नेटवर्क इंटरनेट में जाना है कुल मिला के, और यहाँ पर स्टेटस में आकर के नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको मिलेगा view hardware and connection properties, इसमें आएंगे तो यहाँ पर आपके कंप्यूटर में जो भी नेटवर्क या जो भी चीज़ें हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये क्या है, ईथरनेट, और इसका मैक एड्रेस देखना हो तो ये देखिए ये इसका मैक एड्रेस है, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं आई पी वी फोर और आई पी वी सिक्स भी यहाँ से आपको पता चल जाएगा। हालांकि सारे एड्रेस यहाँ पर हम नहीं दिखाते, इसमें वाईफाई और सारी चीज़ें इसमें कनेक्ट हैं, ठीक है। चलिए तो इसको हम क्लोज करते हैं, यहाँ से आप देख सकते हैं मैक एड्रेस। फिर यहाँ पर बात करते हैं पॉपुलर वेब ब्राउजर की। तो देखिए वेब ब्राउजर क्या है आपको अच्छे से पता है। वेब ब्राउजर बेसिकली अगर हमें इंटरनेट चलाना है तो उसके लिए हमें वेब ब्राउजर सॉफ्टवेयर की जरूरत होगी। वेब ब्राउजर बेसिकली क्या होते हैं, सॉफ्टवेयर होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं, और इसी के जरिए हम इंटरनेट एक्सेस करते हैं, यानी इंटरनेट पर काम करते हैं। इंटरनेट क्या है, एक बेसिकली नेटवर्क है, और वेब ब्राउजर सॉफ्टवेयर की मदद से हम कुछ भी इंटरनेट नेटवर्क के जरिए सर्च कर सकते हैं, डेटा सेंडर रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पर वेब ब्राउजर के एग्जाम्पल की बात करें तो ये आप पढ़ सकते हैं, इसे इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया, गूगल क्रोम हो गया, ठीक है। तो इसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, आप आराम से पढ़ पाएंगे। फिर यहाँ पर है एक्सप्लोरिंग द इंटरनेट, ये आप पढ़ पाएंगे, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं। इंटरनेट क्या है, कहाँ पर यूज करते हैं, कैसे है, तो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। सर्फिंग द वेब, यानी हम एक वेबसाइट को कैसे सर्च करेंगे, क्या क्या चीज़ें हमें ध्यान रखनी चाहिए। Popular search engine, search engine क्या होता है, तो देखिए इंटरनेट पर जब भी हम कुछ सर्च करते हैं तो हमें सही जानकारी मिलेगी कि नहीं मिलेगी, वो गारंटी होती है सर्च इंजन की। जितना अच्छा सर्च इंजन होगा उतनी सटीक जानकारी हमें मिलेगी। पॉपुलर सर्च इंजन की बात करें तो क्या है, गूगल, ठीक है। गूगल में हम जो भी सर्च करेंगे तो ये गूगल की जिम्मेदारी है कि जो हमने सर्च किया है वो सटीक जानकारी हमें ला के दे। तो ये काम होता है सर्च इंजन का, ठीक है। कर, करता किसकी मदद से, वेब ब्राउज़र की मदद से, और इसमें कई सारी कंपोनेंट यूज होते हैं। सर्च इंजन की बात करें देखिए गूगल होता है। अब देखिए वेब ब्राउज़र भी होता है। वेब ब्राउज़र जो होता है वो क्रोम होता है। क्या होता है, गूगल क्रोम। और जो सिर्फ गूगल है ये क्या है, सर्च इंजन है। तो गूगल कुल मिला के कंपनी भी है, सर्च इंजन भी है और ब्राउज़र भी है, ध्यान रखना इस बात का। फिर यहाँ पर बिंग, याहू और ये सब पढ़ सकते हैं कि कौन सा सर्च इंजन क्या है, कहाँ पर यूज़ होता है। बाकी थोड़ा बहुत आप इंटरनेट पर भी सर्च कर सकते हैं इन चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पर जो हमारा o level का छठा चैप्टर है, चैप्टर नंबर 6, ये पूरा कंप्लीट हो गया है। और यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी दिए गए हैं चैप्टर नंबर 6 से, इनको आप अच्छे से पढ़ लेना, समझ लेना, कोई दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि हमने पूरा डिटेल में चैप्टर नंबर 6 समझा है। और बाकी हम चैप्टर नंबर 7 से अगली वीडियो से बात करेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Okay, so thanks for watching this video.